इस ठंड में तिल और गुड़ की बनी बर्फ़ी मेरे तरीके से बनाकर देखिए, आपको ज़रूर पसंद आएगी। मैंने दो कप तिल ले लिया है, जिसे कंटिन्यू हिलाते हुए सेक लेना है, जब तक तिल में से चटकने की आवाज़ नहीं आती। कंटिन्यू तिल को हिलाते रहना है, तिल का कलर चेंज नहीं होना चाहिए। फिर इसे एक प्लेट में निकालकर ठंडा होने के लिए रख देंगे। इसे गर्म नहीं पीसेंगे क्योंकि गर्म तिल पीसने से तिल ना ऑयल रिलीज़ कर देगी। फिर एक कढ़ाई में मैंने डेढ़ कप के करीबन गुड़ ले लिया है और उसमें थोड़ा सा पानी डाल लिया है और कंटिन्यू हिलाएंगे। फिर जो हमारी तिल ठंडी हो गई है उसे दरदरा पीस लेंगे। मैंने थोड़ी तिल रख दी है क्योंकि ये बाद में काम आएगी। देखिए इस तरीके से पीसना है और जो गुड़ है उसे भी कंटिन्यू हिलाते रहना है, नहीं तो गुड़ कढ़ाई के तले में लग जाएगा। गुड़ को हमें ज़्यादा नहीं पकाना है क्योंकि हमें इसकी बर्फ़ी बनानी है, चिक्की नहीं। ये देखिए इस स्टेज पर हमें खाने का सोडा डालकर कंटिन्यू हिलाना है। देखिए गुड़ काफ़ी हल्का हो गया है और इसका कलर भी चेंज हो गया है। जो हमें तिल पीस कर रखी थी उसे इसमें डाल देंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। एक चम्मच घी भी डाल देंगे। मैंने थाली में थोड़ा पहले ही घी लगाकर रख दिया था। ये गुड़ और तिल का मिक्सचर थाली में डाल देंगे। ये काफ़ी गर्म है, इसे मैं ग्लास की हेल्प से स्प्रेड कर रही हूँ और जो हमने तिल बचा कर रखी हुई थी उसे इस पर डाल देंगे। ग्लास से मैंने इसे अच्छे से सेट कर दिया है। आप तिल की जगह ड्राई फ्रूट भी ऊपर डाल सकते हैं। छुरी से इसे अपने मनचाहे शेप में काट लेंगे। ठंडा होने पर पीसेस को मैंने निकाल लिया है। देखिए मैं आपको बर्फ़ी को तोड़ के दिखा रही हूँ, कितनी सॉफ्ट बनी है। मेरी ये रेसिपी आपको पसंद आई हो तो एक लाइक और कमेंट ज़रूर करके बताइएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।